सुपरिक्रम कोट ने जम्मकश्मी से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को सही भाना है। लिए विदान सभा की और से सिपारिश किये जाने की जरूरत नहीं थी उन्होंने कहा कि यह प्रावधान आस्थाई था इसके साथ ही कोट ने उन याजिकाओं को खारिच कर दिया जिसमें कहा गया था कि यह एक इस्थाई प्रावधान था जिसके तहट पांच अगस 2019 को जम्मो कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का फैसला हुआ था इसके लबार राजिका पुनर गठन दो केंशासित प्रदेशों के तौर पर कर दिया गया है कोट ने कहा कि एक बार फिर राश्टपती शासन लग सकता है तो केंश सरकार के पास यहां अधिकार है कि वहां राश्टपती के आदेश पर फैसला ले सके चीफ जस्टिस ओफ इंडिया ने कहा कि इस मामने में सुप्रिम कोट को प्रक्रिया में कोई खामी नहीं दिखती यहां सुप्रिम कोट की तरफ से एक बड़ा सुझाओ भी दिया गया कि जमो कश्मीर में जल्दी ही चुनाओ कराए जाए कोट ने कहा कि 30 सितंबर 2024 तरफ जमो कश्मीर में चुनाओ कराए इसके लावा राज़ का दर्जा भी जल्दी ही बहाल कर दिया जाए सुनवाई के दोरान भी सुप्रिम कोट ने चुनाओ को लेकर सवाल पूछा था इस पर केन सरकार के वकीलों ने कहा था कपर सीमन करा लिया गया है और अब चुनाओ के लिए आगे बढ़ने की तैयारी है गौर तलब है कि हाल ही में केन सरकार ने जमो कश्मीर में आरक्षड संसोधन विदेग को लोगसभा में पेश किया था इसके तहत OBC आरक्षड पर फैसला लिया गया है इसके अलबा विदानसभा सीचो को भी वियस्थापित कश्मीरी पंडितों और P.O.K. से आयफ वियस्थापितों के लिए आरक्षित करने का प्रावधान है इस तरह आर्टिकल 370 के फैसले पर सुप्रिम कोर्ट की मुहर के बाद अब सरकार इन बिलो को आगे बढ़ाएगी जानकारी के मताबिक इस बिल पर ग्रीमंत्रिया में शाह राज्य सभा में पेश कर सकते हैं इसके लावा आर्टिकल 370 को लेकर पांच जज़ों की बिंच ने कुलती इन फैसले लिखे इन फैसलों में भले ही अलग-अलग बात कही गई हो लेकिन निश्कर्स उनका एक ही है चीप जस्स डीवाई चंचूर ने अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि जम्मो कश्मीर ने विलय के साथ ही अपनी संप्रबता भारत को ही समर्पित कर दी थी इस तरह उसकी कोई संप्रबता नहीं रह गई इसके अलावा जम्मो कश्मीर के अलग संविधान को लेकर चीप जस्टिस ने कहा कि या मैज भारत के साथ उसके रिष्टों को परिभाशित करने के लिए ही था फैसले से पहले ये दावे किये गए उमर अब्दुल्ला और महबुबा मुप्ती की तरप से कई नेताओं को नजर बंद कर गया है इस पर उपराजिपाल मनोस सिना ने कहा कि ऐसी कोई भी बात नहीं है ये गलत जानकारी है किसी भी नेता को नजर बंद नहीं किया गया है पीजीपी के कुछ नेताओं ने कहा कि फैसले से पहले उनकी लीजर महबुबा मुप्ती को नजर बंद किया गया आर्टिकल 370 सुप्रिम कोर्ट में गुपकार गटवंदन में शामिल कई दलों की ओर से याचिकाएं दाखिल की गई थी आर्टिकल 370 पर फैसला सुनाने माली पांच जजों की समवैदानिक बेंच में सुप्रिम कोर्ट के चीप जस्टिस ओफ इंदिया डी वाई चन्चूर जस्टिस किशन कॉल जस्टिस संजीव खन्ना बी आर गवई और जस्टिस सूरी कांथ शामिल है Bureau Report, India Post News